Hello good morning everyone. So guys यहाँ पे खुशी है और ये रात में सोने नहीं देती है। इसकी नाक इतना बजती है, इतना बजती है, लगता है कि हवाई जहाज़ जा रही है। खुशी। <laughs> तो देखो, यहाँ पे हस्बैंड जी सोए थे और यहाँ पे मैं सोई थी। तो क्योंकि इसकी नाक इतनी बज रही थी, मुझे नींद नहीं आ रही थी तो मैं यहाँ पे सर करके सोई थी, वो उधर सोए थे साइड में। तो ये रात भर मतलब सबकी नींद डिस्टर्ब करती है। आज तुम्हारी मम्मी से बोलेंगे तुम्हारी दवाई लेकर आएँगे, है ना? दवाई लेने जाओ, तुम्हारी नाक बहुत ज़्यादा बज रही है, खराटे बहुत ले रही हो। तो चलो उठो और हम अपना बेड सही करें। आज मुझे धुलनी है ये बेडशीट, इसको चेंज करनी है, बहुत गंदी हो रखी है।
सो गाइस यहाँ पे बच्चे भी उठ चुके हैं, मुस्कान बाबू भी यहाँ पे बैठे हुए हैं। एंड ये इस रूम की मैं करने वाली हूँ आज सफ़ाई, क्योंकि आज इस रूम के पर्दे वगैरह भी हटेंगे। कल हमने रात में ही सोचा था कि पर्दे निकाल दें, बट नहीं निकला। कोशिश मैं कर रही थी बट नहीं निकला, मैंने छोड़ दिया। मैं सोच रही थी कि रात में निकाल देंगे और रात में भिगो देंगे और सुबह उठ के धुलाई कर देंगे, तो नहीं निकल पाया था। तो यहाँ पे पति देव निकाल रहे हैं एंड ये रूम जो है थोड़ा सा मैं साफ़ सफाई करूँगी। और होली तीन या चार दिन बची हुई है, उसके बाद गुजिया उजिया बनने की तैयारी हो जाएगी। एंड बहुत दिन के बाद मैं जो है अपना यूट्यूब पे ब्लॉग डालने जा रही हूँ एंड टाइम नहीं मिल पा रहा था। सो तो सोच रही थी कि कंटिन्यू अब अपना यूट्यूब पे ब्लॉग करूँ, तो देखते हैं। <laughs> मैं कहती हूँ बट हो नहीं पाता है। बहुत मुश्किल से टाइम निकला है आज का सुबह का। बच्चों का एक्चुअली क्या है, बच्चों का स्कूल जो है बंद है, तो थोड़ा मुझे भी टाइम मिल गया। तो चलिए आज जो है मैं इस पर्दे वगैरह धुल लेती हूँ। एंड आज बाबू मुस्कान का रिज़ल्ट भी निकलने वाला है, तो ये लोग स्कूल भी जाएंगे। वैसे बच्चों की छुट्टी भी हो गई है एंड आज केवल रिज़ल्ट निकलेगा अभी, तो छुट्टी हो गई। तो यही मैं वेट कर रही थी उन लोगों को छुट्टी हो जाए तो मैं सबको कामों में लगा दूँगी। तो यहाँ पे आज सभी लोग मिलके घर की सफाई करने वाले हैं। बच्चे, दोनों बच्चों को भी लगाऊंगी एंड अपने भी करूँगी, हस्बैंड भी हैं घर पे तो इनको भी लगा दूँगी और मिलके आज पूरे जो है घर की साफ़ सफाई करने वाले हैं। तो यहाँ पे ये पर्दे निकालने बहुत मुश्किल हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा। इसको जितना मतलब लगाना और निकालना दोनों बहुत मुश्किल है। तो ये जल्दी नाम नहीं लेते निकालने के लिए और कहते हैं नहीं मुझे बहुत मतलब बहुत ज़्यादा ही मतलब ये काम भारी पड़ जाता है पर्दे निकालना। तो हमने कहा आपको पर्दे निकालना सबसे भारी काम तो मेरा है, इसको धुलना। वो भी हाथों से इतने भारी भारी पर्दे हैं ना कि मत पूछो। तो अभी बस मैंने पूरे घर में के जो पर्दे हैं वो नहीं निकाले हैं एंड सिर्फ़ उस रूम के मैंने निकाले हैं। बाकी और तो रूम के जो पर्दे हैं अच्छे हैं मतलब साफ़ सुथरे हैं। तो उस रूम के पर्दे ज़्यादा ही थोड़ा गंदे हो रखे थे तो उसको मैंने, उसी को मैं धुलना है। वैसे मैं चार पाँच दिन से जो गर्म कपड़े हैं वो भी धुल धाल के रख दी हूँ। एंड ये जो कंबल वगैरह है, अभी थोड़ी बहुत हल्की हल्की जो सुबह के टाइम उधर ठंड रहती है, सुबह शाम तो ठंड रहती है तो अभी इसको कंबल को भी नहीं रखा है। कंबल अभी थोड़ी और होली के बाद ही शायद या नवरात्र में ही धुलना पड़ेगा इसको। अभी ठंड लगती है। मतलब रात में तो नहीं लगती है, सुबह के टाइम ठंड लगती है। सो, तो यहाँ पे आज बेडशीट मुझे चेंज करनी है एंड यहाँ पे पूरे घर में झाड़ू पोछा करूँगी। एंड मुझे झाड़ू पोछा करने में कम से कम आधा घंटा लग जाता है पूरे घर में। सो, मुस्कान वहाँ किचन में है वो पराठे बना रही है। आज मैंने उसको मतलब सुबह के लिए आटा गूँथ के रख दिया था तो उसको दे दिया वो पराठे बना रही है। बाकी नाश्ता का जो टेंशन है वो ख़त्म है क्योंकि आज मैं सिर्फ़ साफ़ सफ़ाई करूँगी। एंड यहाँ पे देख सकते हो ये विंडो हमने सोचा चलो इसको भी क्लीन कर दें। वैसे ही बाहर से ओपन होता है ये विंडो तो बहुत ज़्यादा इसमें धूल वगैरह आती है। मैं बाहर से तो मतलब वो कर देती हूँ बट अंदर से नहीं। तो यहाँ पे जो साइड में कोने के साइड में ना गौरैया ने वो घोंसला बना के रखा है तो वहाँ से वो जो भी घास वूस लाती है तो नीचे गिरता रहता है। और उसको आ, मतलब हस्बैंड मना करते हैं कि उसको मत उसको मतलब उजाड़ना वगैरह क्योंकि घोंसला जो होता है ना चिड़िया का तो उसको बहुत शुभ माना जाता है घर में लगता है तो। तो इसलिए मैंने उसको ऐसे ही छोड़ दिया है एंड वहाँ से बहुत ज़्यादा ही ये घास वगैरह गिरता रहता है। सो, यहाँ पे बस झाड़ू लग चुका है पूरे घर में एंड यहाँ पे मैं लगा रही हूँ पोछा। चलो फटाफट लगा लेते हैं पूरे घर में पोछा।
오늘은 하늘이 아주 파래. 나의 앞에 있는 네 모습도 눈부시기만 해. 세상은 따뜻해. 나의 곁에 있는 너로 변하지 않는 네 모습으로 난 늘 행복해.
우리 같이 한 시간들 때론 힘든 적도 있어. 그래도 우린 늘 웃어주고 이해했잖아. 때론 오해하고 서로 미운 적도 있지만 시간은 또 우릴 기다려주고 지켜줬잖아. 내게 너의 존재는 마치 공기와 같아. 아침 창문 틈으로 날 비추는 햇살과 같아. 시간이 흐를수록 넌 나에게 더 깊은 사람이 되어 언제나 나의 곁에 늘 있어줘. 가끔은 힘들어 견디기 어려워도 내 곁을 지키는 네 존재로 난 늘 감사해.
तो यहाँ पे मेरा काम ख़त्म ही नहीं हुआ था, बच्चे स्कूल से भी आ गए थे, इन लोगों का रिज़ल्ट जो है और देखने गए थे, हस्बैंड जी गए थे लेकर इन दोनों को। तो अभी मेरा काम पूरा ख़त्म भी नहीं हुआ था और ये देख सकते हो दोनों आ गए स्कूल से। तो आप समझ सकते हो सुबह मैं सात बजे उठी थी एंड अभी शायद ग्यारह या बारह बज रहे होंगे, साढ़े ग्यारह बज रहे होंगे। तो अभी मेरा पूरा अभी घर का बस झाड़ू पोछा लास्ट ही बचा हुआ, उसके बाद सीधे डायरेक्ट बाथरूम में कपड़े धुलेंगे, नहाएँगे तो बारह एक बज जाता है है ना। ये डेली का काम है, आज का नहीं है, डेली का काम है। हाँ, तो आज थोड़ा सा मतलब ये कपड़े ज़्यादा भी हो गए थे, तो बाकी जो भी साफ़ सफाई बाकी है वो नहा धुल के खाना वाना बनाने के बाद दोपहर में मैं कर लूँगी एंड कल भी टाइम है तो कल कर लूँगी। तो यहाँ पे देख सकते हो पूरे जो दो बाल्टी कपड़े हो रखे थे, पर्दे वगैरह, बैक सीट वगैरह, तो अभी इनको धुल रही हूँ। एंड यहाँ पे नहा वहा के फिर आ गई हूँ अपने लिए चाय बनाने। सुबह मुस्कान ने चाय बनाई थी, ख़त्म हो चुकी है, मैं अपने लिए सिर्फ चाय बना रही हूँ। और जब मैं अपने लिए दोबारा अगर चाय बनाती हूँ तो हस्बैंड को भी चाहिए, वो भी चाय पीते हैं मेरे साथ ही। सुबह ही चाय पी लेते हैं, फिर मैं जब पीती हूँ तब वो दोबारा चाय पीते हैं, तो फिर उनके लिए। एंड यहाँ पे मैं पी रही हूँ चाय।
जी नहाओगे नहीं?
और
नहाओगे नहीं?
मम्मी
चलो नहाओ चल के चलो।
अभी जा मेरा कार्टून खत्म रहा ये भी देखूँगी अभी बहुत सारे आएँगे।
सो गाइस यहाँ पे साढ़े बारह बज रहे हैं, चाय वगैरह पी के और यहाँ पे देख सकते हो खुशी अभी नहाई नहीं है और यहाँ पे <laughs> इसकी मस्ती शुरू हो जाती है। तो ये घर में रहती है तो थोड़ा अच्छा भी लगता है। ये कल रात में ही आ गई थी, बिना अपनी मम्मी को बताए मेरे घर आई है और सुबह इसकी मम्मी ने फ़ोन किया तो इसको बहुत डांट रही थी। तो क्योंकि इसको जो है रौनक जो होता है ना, रौनक अच्छा नहीं लग रहा था, सुबह ही सुबह उसने कॉल कर दिया था। तो इसको यहाँ अच्छा लगता है, ये अब शाम को ही जाएगी अपने घर। तो यहाँ पे मैंने अपनी दाल जो है चढ़ा दी है, दोपहर की कर रही हूँ तैयारी, बनाऊँगी दाल चावल सब्जी रोटी। तो यहाँ पे देख सकते हो, फिर हमने दाल चढ़ा के छत पे आ गई हूँ और हमने सोचा चलो कपड़े डाल देते हैं, सूख जाएँगे, वरना ऐसे ही पड़े रहेंगे, मेरा जो काम ख़त्म नहीं होगा और ये कपड़े बाथरूम में ही पड़े रहेंगे, पर्दे वगैरह। तो अभी जो है इनको मैं डाल देती हूँ और ये दोपहर के साढ़े बारह या एक बज रहे होंगे, टाइमिंग तो मैंने देखी नहीं थी क्योंकि काम करते करते टाइम कम निकल जाता, पता ही नहीं चलता है। तो आज मैंने ना फ़ोन भी ज़्यादा मतलब चेक नहीं किया कि फ़ोन में मतलब किसका मैसेज आ रहा है, क्या आ रहा है, किसी का फ़ोन भी आज मैंने रिसीव नहीं किया। इतना मैं काम में पूरा, हमने कहा आज मतलब कुछ भी हो जाए पूरे अपने घर की साफ़ सफाई करूँगी एंड किसी का भी कॉल आज रिसीव नहीं करूँगी। मैंने साइलेंट पे कर दिया था एंड उसके बाद ही सारा काम करने के बाद ही फ़ोन वगैरह चेक करूँगी। तो ये देख सकते हो अभी तो सिर्फ पूरे घर के पर्दे नहीं धुले हैं, सिर्फ एक रूम के ही पर्दे निकले थे, तो बहुत ज़्यादा ही कपड़े कपड़े हो गए थे। एंड फिर मैं नीचे आ गई हूँ और यहाँ पे कर रही हूँ दाल फ्राई। चावल हो चुके हैं, मैंने चावल भी चढ़ा दिए थे, दाल भी चढ़ा दिए थे एंड रोटी भी मैंने सेक ली थी। तो बस अब जो हमारा दोपहर का लंच रेडी हो चुका है, तो आप लोग भी आ जाइए हमारे साथ लंच करने के लिए। सो बच्चे हैं तो बच्चों को दाल चावल लंच में चाहिए ही, मतलब दाल चावल ज़्यादा ही पसंद करते हैं। तो बस यहाँ पे हस्बैंड को भी दाल चावल पसंद है दोपहर में, तो वो रोटी नहीं खाते हैं, सिर्फ दाल चावल अचार, जो नींबू का अचार होता है वो खाते हैं, रोटी नहीं खाते हैं। रोटी सिर्फ मम्मी के लिए मैं बनाई हूँ, अपने लिए बनाई हूँ, और बच्चे भी दाल चावल खाएंगे। तो बस यहाँ पे सबके लिए निकाल देती हूँ खाना। सो गाइस यहाँ पे किचन का जितना भी काम था मैंने निपटा दिया लंच करने के बाद। अब मैं फ्री हो गई हूँ, दोपहर के दो बजने वाले हैं। अब मैं अपना फ़ोन चेक कर रही हूँ कि आज किसका मतलब मैसेज पड़ा है, किसका टीम से, क्योंकि आज जो है मैंने फ़ोन चेक भी नहीं किया था। एंड टीम से कॉल वगैरह आई थी तो मैं बात करूँगी एंड थोड़ी देर मैं यहाँ पे अपना वर्क करूँगी, उसके बाद शाम को जाऊँगी आज मार्केट कान्हा जी के लिए कपड़े लाने, क्योंकि सबके कपड़े आ चुके हैं, बच्चों के भी आ चुके हैं तो कान्हा जी के कपड़े नहीं आए हैं तो मैं जाऊँगी लेने के लिए एंड अपने लिए भी देखती हूँ क्या लेकर आती हूँ, कुर्ती वगैरह लेकर आऊँगी। और एंड और इस ब्लॉग को यहीं पे करते हैं एंड और मिलते हैं आप लोगों को एक न्यू ब्लॉग के साथ, न्यू वीडियो के साथ। अगर अभी तक जो मेरे ब्लॉग में बना हुआ है उसको दिल से thank you so much guys, bye bye, take care.